ؤلِو सा प्यारे बच्चों, आज परो अस फोर्थ किस उर्दूस मज पनुन सबक मिट्टी का तेल हिस्सा त्रेयम। जिस जगह मैं ज़मीन के अंदर से निकाला जाता हूँ उसे मिट्टी का कुआं या तेल का चश्मा कहा जाता है। गोबरो मजतील वनान यम जाय बह ज़मीन मज छुस यिवान कड़ने तथ वनान मजतील क्रूल या तेल का चश्मा यानी तीलुक नाग। जिस वक्त मैं कुएं से निकाला जाता हूँ उस वक्त मेरी सूरत सयाह गाढ़े मादे की होती है। दपान मजतील यम सात बह पन्नि क्रील मज छुस यिवान कड़ने तमि सात छुस बह आसान मोट रब ह्यू क्रुहन ژिन ह्यू। इस हालत में मुझे काम में नहीं लाया जा सकता है। अत शक्ल मज छुस बह हेकान कामि मज इस्तेमाल गژھِتھ कینٛہہ, इसलिए मुझे सफाई घर में पहुंचाया जाता है। इत कन मे वातनावान सफाई घरस मज। सफाई घर तक मुझे बड़ी पाइपों के ज़रिए पहुंचाया जाता है। सफाई घरस तान छुस बह बजो बजो पाइपो तान यिवान वातनावने। सफाई घर में जब मुझे अच्छी तरह से साफ किया जाता है, सफाई घरस मज येल मे असल पे सफाई करने, मेरे अंदर ज़रा सी भी मैल बाकी नहीं रहता। मे मंज बिल्कुल मल प्यूत रोजान कह। मेरा रंग खूब निखरता है। पे मे रंग ज़बरदस्त फटित नेरान। उस वक्त मुझे पेट्रोल कहा जाता है। तम सात मे वनान पेट्रोल, जिससे तेज़ रफ्तार गाड़ियाँ, कारखाने और जहाज़ चलते हैं। इमई पेट्रोल तेज़ चलन वल गाड़ि, जहाज़ तो कारखान पकान। जब पूरी तरह मेरी सफाई नहीं होती है और मुझ में कुछ न कुछ मैल बाकी रहता है, दपान यम सात मे पूर सफाई गसान कह, मे मज थोड़ा सा मल, तो मेरी सूरत के ऐन मुताबिक मुझे सब लोग मिट्टी का तेल कहते हैं। तम सात मे वनान सारी लूक मज तेल। तेल निकाले जाने के बाद मेरा जो हिस्सा बाकी रह जाता है, तेल कड़न पत युस म्योन बाकी हिस्स रोजान वो काफ़ी गाढ़ा होता है, सह वारियाह मोट आसान। मेरी इस घटिया और ख़राब शक्ल को ग्रीस कहते हैं। म्योन युस मकर शक्ल आसान अत लूक वनान ग्रीस। जब मशीनों के पुर्जों को चिकना रखने के इस्तेमाल किया जाता है, जिसे मशीनों के पुर्जों को चिकना रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह ग्रीस मशीन हंदन पार्टन मज लगावने ताकि तिमन गि ज़्यादा रगड़ाई कह, बे कर शोर पुर्ज पान वन कह रगड़ित। इसके बाद भी बहुत सा मवाद बाकी रहता है। तम पत मे बाकी चीज़ रोजान मवाद रोजान बचित, जिसे तारकोल कहते हैं। यथ वनान तारकोल। आप जिन थरी और पुख्ता सड़कों पर पैदल चलते हैं या गाड़ियों में सफ़र करते हैं, इन पर तारकोल बिछा होता है। यमन सड़कन पे तुम दौरान छो या गाड़ि पकान, तुमन सड़कन आसान त्रवित तारकोल। तारकोल त नेरान इमे मजतील मज। तारकोल को रेत और बजरी के साथ मिलाकर सड़कों की तामीर के काम लाया जाता है। तारकोलिस मज सेक रलावनि, बेय बाजर रलावनि, पत रूड त्रावनि, तथ इंजन दबावान, बनान पक्कह सड़क यमन पे गाड़ि दौर दौर करान या पैदल पकान। ये वही गाढ़ा मादा है जो मेरी सफ़ाई के बाद बाकी बचता है। यह सुई गाढ़ा मादा आसान, यह सुई क्रुहन मोट मोट पत कुन रोजान युस सफ़ाई गरस मज मे नश नबर कड़ने। इस तरह मेरे वजूद का कोई भी हिस्सा बेकार नहीं जाता है। युस त मे मज चीज़ आसान तम मज कहें युस वेस्ट तत नेरान सह कामि मज इस्तेमाल करने। इन्हीं बेशुमार फ़वाइद की वजह से मुझे सयाल सोना भी कहा जाता है। तो इमे बेशुमार फ़ायदों की वजह से मे वन अत वनान ब्लैक गोल्ड यानी काला सोना। इंसान बड़ी लापरवाही से मेरा इस्तेमाल कर रहा है, मगर इंसान मे इस्तेमाल करान लापरवाही सान, यानी सह म्योन इस्तेमाल करान कह, सह इस्तेमाल सत सत कह गैर इस्तेमाल तो म्योन करान। क्या पेट्रोल, डीजल, मज तेल यह ज़मीन मज बेशुमार कह, सानि पुश्त इन तम गसन कड़ान तो अत गि फटान। नो, ज़मीन मज आसान पेट्रोल या मज तेल लिमिटेड क्वांटिटी मज़े, अत बनस मज लगान लछ बद करोड़ बद वरी, मगर इस्तेमाल करनस मज लगान कह सेकंड या कह मिनट या कह घंटह। यह मज तेल वनान लूक म्योन इस्तेमाल करान बड़ लापरवाही सान, तम म्योन इस्तेमाल पूर पे करान कह, तम म्योन गैर इस्तेमाल तो करान इस्तेमाल सत सत। वो नहीं समझता कि ज़ख़ीरे भी महदूद है। लूक समझान कह कि बह ज़मीन मज कुन हदस तानी, मेन हद, अगर मेरा इस्तेमाल इसी लापरवाही से होता रहा तो एक दिन नापायद हो जाऊंगा। अगर इथा कन लूक करन म्योन इस्तेमाल, अख दो ई बह गस ज़मीन मज गब यानी ख़त्म गि। क्या कि अत मज तेलस, पेट्रोलस या डीजलस अत अत वनान क्रूड ऑयल, कच्चा तेल, कच्चा कच्चा तेल बनान करोड़ बदन वरियन मज, मगर इस्तेमाल गसान मिनटन या सेकंडन या घंटन मज। गो बनच रफ्तार वारियाह सुस्त, इस्तेमाल करनच रफ्तार वारियाह तेज़, इसलिए पज़ अस इस्तेमाल करुन अमुक, गैर इस्तेमाल न कह। अस पज़ न लापरवाही बरतन कह। गोबरियो वलियो अथ सत करो अमिक कह सवाल यम जन बाकी आसन रूदमत। मंदरजा ज़ैल अल्फाज के जुमले बनाइए। दपान यम जन बोन कन दित अल्फाज यमन बनाइए जुमल। मशीन, कुव्वत, गोशा, रफ्ता रफ्ता, खूबी। त्रेयिम मंदरजा ज़ैल अल्फाज के जुमले बनाइए। गोडनिक मशीन, मिट्टी का तेल ज़मीन की गहराई से मशीनों की मदद से निकाला जाता है। यानी मज तेल ज़मीन मंज वारियाह सोन जायो पे कड़ने मशीनों ज़रिए। कुव्वत गई ताकत। मिट्टी के तेल में मोटर गाड़ियों मोटर गाड़ी, जहाज़ और ट्रेनों को दौड़ाने की बड़ी कुव्वत है। दपान मज तेलस मंज मोटर गाड़ि, जहाज़ तो बेय ट्रेनन दौर दौर करनावनच बड़ ताकत। गोशा, मिट्टी के तेल से चलने वाली लालटीन से कमरे के गोशे गोशे में रोशनी फैलती। गोशा गोशा गो कोन कोन। दपान मज तेल कि लालटीन सत ये तथ ज़ालान सवित तमि सत कमर, युस जन कमर आसि, वोट आसि या कांह जाय आसि, तत कोनस कोनस तान गाश फैलान। रफ्ता रफ्ता गो वार वार। मिट्टी के तेल की शोहरत रफ्ता रफ्ता दुनिया के कोने कोने में पहुंची। दपान मज तेलच शोहरत वोज दुनिया केन कोनन कोनन मज वार वार। खूबी गो खूबी आसन कांसि गुण, असल गुण। मिट्टी के तेल में बहुत सारी खूबियाँ छुपी है। मज तेलस मज वारियाह गुण छुपित यानी चूरित। पत गो सवाल नंबर ोर, कॉलम ए, कॉलम अलिफ को कॉलम बे से सही सूरत में जोड़िए। कॉलम अलिफस मज मिट्टी का तेल, मशीन, ट्रैक्टर, तारकोल, पेट्रोल। कॉलम बी मज ज़मीन, कॉलम बे ज़मीन जोतने के काम आता है, सड़क पर बिछाया जाता है, स्टोव में जलाया जाता है, कारखाने में इस्तेमाल की जाती है, से हवाई जहाज़ चलते हैं, पीने में इस्तेमाल होता है। मिट्टी का तेल स्टोव में जलाया जाता है, मशीन कारखाने में इस्तेमाल की जाती है, ट्रैक्टर ज़मीन जोतने के काम आता है, तारकोल सड़क पर बिछाया जाता है, पेट्रोल से हवाई जहाज़ चलते हैं। गोबरो आज गो युतुई। साफ़ शफाफ पेज हन लिखियो तुम पन्नी पेज कापी पे सुई पैरा युस मे आज परनो, बे सवाल जवाब कापी पे लिखियो तुम यम सवाल यम मे करनाय आज। गोबरो स्टे होम स्टे सेफ़।